लगातार आप सब का स्वागत है। साउथ कोर याई आर्मी द्वारा तयार की गई इस रिपोर्ट में बताया गया है कि यहां के डोंग मैक बीच पर केमिकल से भरे ठेरों छोटे छोटे कंटेनर जब्त किये जा चुके हैं। इसके अलावा बीच पर कई बॉक्स में ऐसे एक सप्लोजिव भी मौजूद हैं जिन्हें छूते ही उन्ग में बिस्पोर्ट हो जाता है। इससे पिछले कुछ महीनों में अब तक करीब एक और दस लोग धायल हो चके हैं। रिपोर्ट के मताबिक दूंग मैक बीच के किनारे भारी संख्या में अमेरिकन्स और साउथ कोरियाई सैनेक और उनकी फैमिली की मौजूद्गी है। इसके चलते बीच पर अकसर इनकी भीर जमा रहती है। इन्हें ही नुकसान पहुचाने के लिए नौर्थ कोरिया द्वारा ये ये घटिया हरकत की जा रही है। इसके अलावा यहां टूरिस्ट की भी हमेशा भीर रहती है जिससे खत्रा और बढ़ गया है। सुरक्षा के मद्दे नजर साउथ कोरिया ने कई जगे टूरिस्ट को साब्धान रहने के लिए साइन बोर्ड भी लगाए हैं। साउथ कोरिया के काउंसिल ओफिशियल्स के मताबिक नौर्थ कोरिया के सैनिक इसके लिए कई तरह के तरीके आजमा रहे हैं। एक स्प्लोजिव भेजने के लिए छोटे छोटे लकडी के बॉक्स का इस्तिमाल किया जाता है। समुद्री बॉर्टर पर मौजूद रहने वाले को रियाई सैनिक इन बॉक्स को लेरों की दिशा के हिसाब से समुद्र में बहा देते हैं। वहीं केमिकल से भरे छोटे कंटेनर्स बारिश के मौमस में बहाए जाते हैं। इस दोरान तेज हवाओं के चलते आसानी से कंटेनर साउथ कोरिया के बीच पर पहुँच जाते हैं। आम और पर बीच पर खेल रहे बच्चे इन कंटेनर्स को खोल लेते हैं और विसपोर्ट के चलते गायल हो जाते हैं। इसी के मद्दे नजर साउथ कोरिया आर्मी ने बीच पर ऐसे कई साइन बोर्ड लगा दिये हैं कि कोई भी व्यक्ति भूल से भी किसी लावारिस बॉक्स या कंटेनर को नक्षवे। बलकी ने देखते ही इसकी जानकारी बीच पर मौजूद पुलिस को दे।